लहसुन का उपयोग इतना अधिक बढ़ गया है कि अब बाजार में रेडी मिक्स तक आने लगा है। लहसुन रसोई के महँगे मसालों में शुमार है। अगर कुछ साल पहले की बात करें तो लहसुन तीन सौ रुपये किलो तक बिक चुका है। फिलहाल मध्य प्रदेश में लहसुन का रेट 45 पैसे प्रति किलो है। 2019 में यही लहसुन तीन सौ रुपये तक बिका था। लहसुन के गिरते दामों से किसानों की हालत खराब हो गई है। एमपी के मालवा इलाके के जिलों में यह सबसे ज्यादा पैदा किया जाता है। प्रदेश के सबसे बड़े उत्पादक जिलों में रतलाम, मंदसौर, नीमच हैं। इसके अलावा इंदौर की मंडियों में थोक के भाव बहुत नीचे जा चुके हैं। मंडी में लहसुन 45 पैसे से लेकर एक रुपये प्रति किलो तक बिकता दिखाई दे रहा है। मध्य प्रदेश के मालवा निमाड़ क्षेत्र में इस बार लहसुन की बम्पर पैदावार के चलते मंडियों में इसके दाम इतने गिर गए हैं कि किसानों को समझ नहीं आ रहा कि वो फसल का करे तो क्या करें। प्रदेश की रतलाम, मंदसौर, नीमच, इंदौर की मंडियों में थोक के में लहसुन के भाव 45 पैसे से एक रुपये प्रति किलो तक जा पहुँचे हैं। बताया जा रहा है कि इस इलाके में किसान लहसुन की खेती बड़े पैमाने पर करते हैं, जिससे इस बार बम्पर उत्पादन हुआ। वहीं बीच में मौसम खराब होने के चलते बारिश हो गई और लहसुन की क्वालिटी भी खराब हो चुकी है। इन दो इन दोनों वजहों से लहसुन के सही दाम फिलहाल नहीं मिल पा रहे हैं। Bureau report, market times TV.